Welcome to EXAMतक। सभी पता फ्रेंड्स, प्राथमिक शिक्षक भर्ती से संबंधित एक जानकारी आई है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, सही और ऑथेंटिक जानकारी चाहते हैं तो बिना किसी देरी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। प्राथमिक शिक्षक भर्ती 21 से कम उम्र के कैंडिडेट को पीवी ने पात्रता परीक्षा में शामिल किया, क्वालिफाई भी हुए, अच्छी रैंक लाई आई, फिर भी भर्ती से बाहर। तो क्या जानकारी मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ फ्रेंड्स। देखिए, सत्रह नवंबर सत्रह नवंबर से प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू हो रही फ्रेंड्स। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया सत्रह नवंबर से शुरू होने वाली है। स्कूल शिक्षा विभाग और जनजातीय कार्य विभाग अठारह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन माध्यम से संयुक्त काउंसलिंग करेंगे। इसमें डीएलएड की परीक्षा और रिजल्ट में देरी होने के कारण कई उम्मीदवार पर भर्ती से बाहर होते दिख रहे हैं। इसके अलावा करीब 150 ऐसे उम्मीदवार भी जुड़ गए हैं जो 21 वर्ष से कम आयु के प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पीबी द्वारा आयोजित प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 में न सिर्फ क्वालिफाई हुए बल्कि अच्छी रैंक भी प्राप्त कर ली। लेकिन मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा शैक्षिक संवर्ग भर्ती नियम 2018 के अनुसार कम उम्र होने के कारण यह भर्ती प्रक्रिया के बाहर हो रहे हैं। उम्मीदवारों का कहना है, शिक्षक भर्ती काउंसलिंग पोर्टल पर निर्देशिका जारी हुई थी, इसकी आयु सीमा 1 जनवरी 2022 से करने की बात कही, हालांकि निर्देशिका बाद में हटा ली गई। लोक शिक्षण संचालनालय में भर्ती प्रक्रिया देख एक अधिकारी का कहना है कि यदि ऐसे उम्मीदवार को भर्ती नियम में संशोधन करना होगा, इसके बाद यह शामिल हो सकेंगे। इस संबंध में शासन स्तर पर निर्णय लिया जा सकेगा। पीवी की अपडेट रूल बुक में न्यूनतम आयु की शर्त बदली गई। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 में के लिए दो बार आवेदन बुलाए गए। पहली बार 6 जनवरी 2020 से 20 जनवरी 2020 तक, दूसरी बार 14 दिसंबर 2021 से 28 दिसंबर 2021 के दौरान न्यूनतम 1 जनवरी 2021 की 18 वर्ष पूरी करने वाले उम्मीदवारों के आवेदन बुलाए गए। साथ ही यह भी स्पष्ट किया गया, आयु सीमा केवल प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए मान्य होगी। ऐसे में जिनकी उम्र इक्कीस वर्ष पूरी नहीं थी वो पात्रता परीक्षा में शामिल हो गए, जिनकी अच्छी रैंक भी हासिल कर ली। यानी कि फ्रेंड्स, सीधी सीधी बात यह है कि जब दो बार आवेदन बुलाया गया तो एक बार 18 वर्ष उम्र का जिक्र किया गया और एक बार 21 वर्ष का किया गया।
तो अब जानकारी इस टाइप की निकल के आ रही है। प्रशासन का क्या कहना है, स्कूल शिक्षा विभाग के भर्ती नियम 2018 के हैं। 4 जुलाई 2019 का राज्य शासन के सेवाओं के सीधी भर्ती से भरे जाने वाले नियुक्ति के लिए निर्धारित अधिकतम आयु सीमा में संशोधन किए जाने के संबंध में सामान्य प्रशासन मंत्रालय की ओर से सभी विभागों के आदेश जारी किए गए। इसके अनुसार लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर के तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी के पदों के लिए 18 से 40 वर्ष है। खास बात यह है कि प्राथमिक शिक्षक का पद तृतीय श्रेणी का पद है। इस तरह हो रहा नुकसान। इंदौर के एक उम्मीदवार बारहवीं पास 2017 में की, डीएड 2020 में कंप्लीट, पात्रता परीक्षा ओपन कैटेगरी से 200 रैंक है। आयु सीमा की गणना के अनुसार से 1 जनवरी दो हज़ार बाईस को बाईस को 20 साल 6 महीने हो रहे हैं, लेकिन ये भर्ती में शामिल नहीं हो पाएंगे फ्रेंड्स। ऐसे ही एक उम्मीदवार राजगढ़ जिले से हैं। उम्मीदवार जन्म तारीख 8 अप्रैल 2001 है। 2018 में बारहवीं की, 2020 में डीएलएड कंप्लीट हुआ। पात्रता परीक्षा 2020 में 226 रैंक है फ्रेंड्स। ओबीसी श्रेणी से चौरासी रैंक है। आयु सीमा की गणना से तारीख 1 जनवरी 2022 रखी है, तो इनके अनुसार 20 साल 9 महीने हो रहे फ्रेंड्स। ऐसे में कई उम्मीदवार बाहर हो रहे हैं। तो ये जानकारी निकल के आई थी फ्रेंड्स। तो आपको जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। एक जानकारी और है, मैं आपको वो भी बता दूं। एक जानकारी है फ्रेंड्स, मतदाता सूची के पुनरीक्षण का होगा काम। प्रदेश में छियासठ हज़ार कर्मचारियों को दो माह नहीं होंगे तबादले। यानी कि प्रदेश में अभी छियासठ हज़ार ऐसे कर्मचारी, शिक्षक, पटवारी, अन्य बूथ लेवल के ऑफिसर जिनको बनाया गया है, तो उनके तबादले नहीं हो सकेंगे। ये जानकारी स्टार भोपाल की थी, तो मैंने आपको बताई। जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।